आज हम कंटिन्यू करेंगे क्लास फोर्थ का लेसन जिसका नाम है Young Kalam. Young Kalam आपने नाम सुना होगा doctor A P J Abdul Kalam, जो भारत के इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे। प्रेसिडेंट मीन्स राष्ट्रपति थे इलेवेंथ। सो आज हम इनके जर्नी को देखेंगे, इनका जन्म कहाँ हुआ, कैसे इन्होंने अपनी लाइफ में स्ट्रगल किया है, अपनी फैमिली की हेल्प किया है in the time of needs, ज़रूरत के समय अपनी फैमिली की इन्होंने बहुत हेल्प की है। और किस तरह से एक दिन ऐसा भी आया इन्होंने अपनी हायर स्टडी पूरी की, ये देश के इलेवेंथ प्रेसिडेंट बने, क्या क्या इनकी जर्नी रही है वो सब अब कंटिन्यू करते हैं। लेसन है ट्वेल्व जिसका नाम है young Kalam. A bright-eyed boy with wavy hair was playing with his friends on the beach of Rameshwaram, a seaside town in Tamil Nadu. ये जो स्टोरी है Young Kalam जी की, इसमें यहाँ साफ बताया गया है कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, कौन से स्टेट में हुआ था और इनके जो सपने थे, क्या वो सपने क्या थे, ये क्या सपने देखा करते थे और क्या वो सपने हकीकत बन पाए, वो रियलिटी हुए। तो इन्हीं के बारे में हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एक ब्राइट आई का बॉय, मतलब जिसकी आँखों में बहुत चमक थी, विद वेवी हेयर, और इनके जो बाल थे वो करली थे, वेवी थे। देखिए यहाँ पर ये हैं doctor A P J Abdul Kalam. आप इनके हेयर देखिए, ये देखिए वेवी हेयर थे, घुंघराले कह सकते हैं। Was playing with his friends, और ये अपने फ्रेंड्स के साथ खेल रहे थे। कहाँ पर? On the beach of Rameswaram. Rameswaram नाम की जगह है, ये सी साइड एरिया है। सी समझते हैं ना, समुंदर वाला जो एरिया होता है वो वाला एरिया है। और जो रामेश्वरम नाम की जगह है, and it is in Tamil Nadu. कहाँ पर है ये? तमिलनाडु में। तमिलनाडु कहाँ है? तमिलनाडु इंडिया की साउथ डायरेक्शन में है। हमारी चार डायरेक्शंस होती हैं, north, east, west and south. तो तमिलनाडु जो है हमारा साउथ डायरेक्शन में है, नीचे की तरफ। The sweet sound of birds circling overhead attracted him. Birds की, क्योंकि सी वाला एरिया था, वहाँ बहुत बर्ड्स होते हैं, तो वो जो बर्ड्स की जो साउंड थी वो इनको अट्रैक्ट कर रही थी। बर्ड्स जो थे इनके सिर के ऊपर सर्कलिंग कर रहे थे, घूम रहे थे, तो इनको वो साउंड बहुत अट्रैक्ट कर रही थी, अपनी तरफ खींच रही थी। He keenly observed a fledgling perched on a boat trying to fly. Here the word meaning fledgling, this means is baby bird. Bird का जो बेबी होता है that is baby bird, ठीक है।
ये कीनली, कीनली मतलब बहुत एक्साइटेडली ये ऑब्जर्व कर रहे थे। बेबी जो बर्ड था वो बोट पर बैठा हुआ था, पर्स्ड होता है, पर्स्ड होता है सेट, बैठा हुआ था। एंड वो क्या कर रहा था, क्योंकि वो बेबी था तो वो फ्लाई करने की कोशिश कर रहा था। It slowly spread it wings, fluttered for a while and soared up into the sky. तो जो बर्ड है, बेबी बर्ड, वो स्लोली अपने विंग्स को क्या करता है, स्प्रेड करता है, फैलाता है, फ्लटरिंग करता है। जैसे आपने बर्ड्स को देखा होगा, जब वो अपने पंखों को ऐसे झाड़ते हैं तो एक साउंड सी आती है, उसको बोला है यहाँ फ्लटरिंग, ठीक है। फ्लटरिंग किया for a while and soared up into the sky, और वो हवा में ऊपर आसमान में उड़ जाता है। The boy wished that he could fly like the birds. तो बॉय जो था, जो उस बेबी बर्ड को ऑब्जर्व कर रहा था, वो बॉय कौन था, वो थे Young Kalam, राइट। तो जो Young Kalam थे उनकी विश थी कि काश he could fly, क्या काश वो बर्ड की तरह फ्लाई में उड़ सकते। तो क्या हुआ आगे, his actually his, uh, complete name is here Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam, ये इनका पूरा नाम है। इनको शॉर्ट में doctor A P J Abdul Kalam कहा जाता है। Who went on to become the eleventh president of India, और जो क्या बन गए, भारत के इलेवेंथ प्रेसिडेंट बने थे। Young Kalam's passion for flying inspired him years later to design India's first rocket S L V three. Young Kalam का जो पैशन था, पैशन मीन्स जो लव था, ग्रेट लव था, बहुत इनको पसंद था क्या, फ्लाइंग इंस्पायर्ड हिम ईयर्स, और इन्हीं का ग्रेट लव था फ्लाई करने में, हमने पीछे पढ़ा है ना, और इन्हीं की इसी पैशन ने इनको बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया, इनको प्रेरणा दी कि मुझे वहाँ पहुँचना है, मुझे भी उड़ना है। एक दिन ऐसा आया काफ़ी सालों के बाद, इन्होंने डिज़ाइन किया एक इंडिया का पहला रॉकेट। हाँ जी बिल्कुल, इंडिया का सबसे पहला रॉकेट डिज़ाइन किया था doctor A P J Abdul Kalam ने, जिसका नाम था S L V three satellite launch vehicle, which successfully sent a satellite into orbit on 18th July 1980. और बहुत सक्सेसफुली इन्होंने ये जो सैटेलाइट था उसको, अ, भेजा ऑर्बिट पर, एंड, अ, 18th जुलाई 1980 का वो मतलब डे था। Kalam was born on 15 October 1931, और इनका जो बर्थ हुआ था 1931 में हुआ था, 15 ऑफ अक्टूबर को रामेश्वरम में। The houses on the sides Of the narrow streets were made of limestone and brick. अच्छा, जो इनका घर था ना वो नैरो स्ट्रीट्स में था। नैरो स्ट्रीट गली का नाम नहीं है बच्चे, ये नैरो होता है टाइट, तंग, तंग गली थी, बड़ी खुली चौड़ी गली नहीं थी, वो तंग थी। और जो वो घर था इनका वो बना हुआ था ब्रिक से, ईंटों से और लाइम स्टोन से, जो चूना पत्थर होता है, ये वाइट कलर का भी होता है, ये थोड़ा सा येलो कलर का भी होता है। Kalam lived with his father, mother, brothers and sister in their ancestral house on Mosque Street. Kalam जो थे ये अपने घर में अपने फादर, मदर, ब्रदर, अपनी सिस्टर, जो इनकी फैमिली पूरा परिवार था इनका, तो उनके साथ रहते थे अपने एंसेस्ट्रल हाउस में। एंसेस्ट्रल हाउस कौन सा होता है? एंसेस्ट्रल मतलब होते हैं जो हमारे पूर्वजों के घर हैं, ठीक है, जो लंबे समय से जहाँ पर पीढ़ी रह रही है, जैसे मेरे दादाजी, फिर उनके बेटे, फिर उनके बेटे, फिर उनके बेटे, एक ही घर में रह रहे हैं, ठीक है, तो वो एंसेस्ट्रल हाउस हो गया, मतलब बहुत लंबा पीरियड जहाँ पर बीतता जा रहा है परिवार का। और ये कहाँ पर रहते थे? ये रहते थे मॉस्क गली में। उस गली में मस्जिद थी, मॉस्क होता है मस्जिद। It was a small simple home built in the nineteenth century. और इनका जो घर था बहुत ज़्यादा छोटा था, सिंपल था, बिल्कुल सिंपल घर बना हुआ था। और ये कब की बात है? ये नाइनटीन्थ सेंचुरी की बात है, अभी हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं। The family used to sit and chat in the veranda in front of the house. और जो पूरा परिवार था इनका, उनकी आदत थी वो सब इकट्ठे बैठा करते थे और घर के बाहर सामने और घर के सामने वरांदा बना हुआ था, ऐसे खाली जगह बनी हुई थी वहाँ घर, जैसे यहाँ पर घर है और ये जो एरिया खाली था, ठीक है, तो ये वरांदा होता है, तो यहाँ पर बैठे हुए थे। और उनकी फैमिली की आदत थी काफ़ी समय इकट्ठा बिताते थे और बैठकर चैटिंग मतलब बातें किया करते थे एक दूसरे के साथ। और इनकी जो डिस्कशंस हुआ करती थी based on a wide range of subjects, बहुत अलग अलग सब्जेक्ट्स पर, अलग अलग टॉपिक पर इनकी डिस्कशंस होती थी। और डिस्कशंस कोई छोटी नहीं होती थी, बहुत वाइड डिस्कशंस, बहुत लंबी डिस्कशंस चला करती थी इनकी। People from all over India visit his house now. आज के टाइम में भी जो लोग हैं इनके घर को देखने के लिए जाते हैं, ऑल ओवर इंडिया से ही लोग इनके घर को देखने के लिए जाते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ग्रेट पर्सनालिटी रहे हैं अपने लाइफ में ना। ये बहुत ज़्यादा सिंपल व्यक्ति थे, बहुत ज़्यादा सिंपल पर्सनालिटी थी, बहुत सिंपल इनके मतलब थिंकिंग इनकी हाई थी, इनका सोचना बहुत अच्छा था, लेकिन इनका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड बहुत बहुत अच्छा था, बहुत सिंपल था। The main room has some furniture. और इनके जो घर था उसमें मेन रूम जो था वहाँ पर कुछ फर्नीचर रखा हुआ था। In a corner there is a shelf of books. और घर उस आ, मतलब कॉर्नर में वहीं पर आ, क्या था, बुक्स की एक शेल्फ बनी हुई थी। शेल्फ समझती हो ना, ऐसे एक स्लेब बनी होती है जिसके ऊपर हम सामान रखते हैं अपना, तो शेल्फ बनी हुई थी। उस पर क्या था, उस पर इंग्लिश और तमिल की जो क्लासिक्स थे वो रखे हुए थे, बुक्स वगैरह रखी हुई थी। सो यहाँ एक क्वेश्चन अराइज होता है डियर कि when and where was Kalam born. Kalam का जो जन्म है when and where, कब और कहाँ, तो कब हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था 15 अक्टूबर 1931 में, एंड वेयर रामेश्वरम में हुआ था, रिमेंबर। ओके, नेक्स्ट है <clears throat> Jainulabdeen Kalam's father was a pious man, मतलब एक होली मैन थे, एक religious, pious means here religious, एक धार्मिक व्यक्ति थे। Though he led a simple life, he provided his family with all the basic comforts. देखो वैसे तो वो बहुत सिंपल लाइफ व्यतीत करते थे, बहुत साधारण व्यक्ति थे, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपनी फैमिली को सभी उनकी जो ज़रूरतें थी फैमिली की, जो बेसिक नीड्स होती हैं, रोटी कपड़ा वगैरह, बहुत मतलब अच्छा प्रोवाइड करवाया उन्होंने। The main income for the family came from ferrying pilgrims across the sea between Rameswaram and Dhanushkodi. देखो इनकी फैमिली का जो मेन इनकम का सोर्स था, देखो किसी की दुकान होती है, किसी की फैक्ट्री होती है, लेकिन इनकी फैमिली का सोर्स क्या था पैसे कमाने का? फेयरिंग पिलग्रिम्स। पिलग्रिम्स कौन होते हैं? पिलग्रिम्स होते हैं तीर्थ यात्री, जो भगवान के दर्शन करने के लिए धार्मिक जगहों पर जाते हैं, तीर्थ स्थानों पर जाते हैं। और फेरी क्या थी यहाँ पर, ये बोट है, ठीक है। तो इनकी फैमिली का क्या इनकम था, सोर्स ऑफ इनकम क्या था कि जो तीर्थ यात्री आते थे ना, क्योंकि सी वाला एरिया था रामेश्वरम, तो जो भी तीर्थ यात्री आते थे, इनके जो फादर थे उनके पास थी बोट, तो इनके फादर उनको बोट में बिठाकर तीर्थ यात्रियों को कहाँ ले जाते थे, रामेश्वरम से धनुषकोडी और धनुषकोडी से रामेश्वरम, ठीक है। ये एरिया है, ये दोनों ही धार्मिक जगह हैं, जहाँ यहाँ तो ये रहते थे, तो यहाँ से वो यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो यहीं से इनकी कमाई हुआ करती थी। Pilgrims visiting Rameswaram also visited Dhanushkodi. जो भी लोग, जो भी तीर्थयात्री रामेश्वरम जाते हैं वो धनुषकोडी ज़रूर जाते हैं। ये कहाँ पर है Dhanushkodi? At the southern tip of India. India का जो साउथ डायरेक्शन था, अभी हमने पढ़ा था रामेश्वरम के बारे में, साउथ डायरेक्शन में था ना, इसके बिल्कुल टिप पर है, कॉर्नर पर है साउथ में। The occupation fetched a good income, और इसी काम से इनके फादर को बहुत अच्छी इनकम हो जाती थी। And family led a comfortable life, और इनकी फैमिली बहुत अच्छा, बहुत आरामदायक जीवन जी रही थी। Unfortunately a violent cyclone lashed the shores of Rameswaram and destroyed their boats. लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली मतलब दुर्भाग्यवश क्या होता है, एक वॉयलेंट, बहुत ज़ोर से एक तूफ़ान आता है, मतलब बहुत तबाही लेकर आता है अपने साथ। Lashed the shores of Rameswaram, Rameswaram से टकराता है आकर के तूफान, एंड डिस्ट्रॉयड देयर बोट, और उनकी बोट वहीं पर रहती थी, खड़ी होती थी जैसे, तो तूफान में उन जो उनकी बोट थी वो डिस्ट्रॉय हो गई, ख़राब हो गई, टूट गई, तबाह हो गई। The family lost their only source of livelihood. अब फैमिली का जो इनकम था, इनकम का जो सोर्स था वो क्या थी, ओनली बोट थी। अब वो बोट क्या हो गई है, डिस्ट्रॉय हो गई है, तो उनकी जो फैमिली का सोर्स क्या हो गया है, बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अब यहाँ क्वेश्चन आता है, what was the family's main source of income? Family का इनकम का मेन सोर्स क्या था, बताओ। हाँ, ये बोट ही तो थी उनकी फैमिली का main source of income, correct? Okay. Young Kalam wanted to help his family. अब Young Kalam क्या चाहते थे, अपनी फैमिली की हेल्प करना चाहते थे। There was a demand of tamarind seeds, so he collected tamarind seeds and sold them to a shop near his house. देखो वहाँ पर ना डिमांड थी टैमरिंड सीड्स की, और वो टैमरिंड सीड्स कलेक्ट करते थे और पास ही में एक दुकान थी घर के पास, वहाँ सेल करते थे। अब ये टैमरिंड सीड्स क्या होते हैं? इमली के बीज सुना है आपने? इमली के बीज होते हैं ये। ये क्या वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिमांड थी क्योंकि ये ना डाइजेशन, इनडाइजेशन हो जाता है जो, तो उसमें डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो वो बहुत डिमांड थी, ये कलेक्ट करके साथ घर के साथ ही एक दुकान थी वहाँ सेल कर देते थे। His family wanted him to concentrate on his study, लेकिन जो इनकी फैमिली थी वो चाहती थी कि जो अब्दुल कलाम हैं वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। But he said he would study, इन्होंने कहा वो पढ़ाई करेंगे, and help his family at the same time, और साथ ही साथ अपनी फैमिली की भी क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। सबको, बच्चों को ऐसा ही होना चाहिए। देखो खेलना भी चाहिए, पढ़ना भी चाहिए, लेकिन फैमिली की हेल्प भी बहुत ज़रूरी है। आप अपनी फैमिली की हेल्प और तरीक़ों से भी कर सकते हैं। मम्मा की हेल्प कर दी किचन में, काम में, फादर की हेल्प कर दी, उनका काम थोड़ा सा हल्का हो जाता है। He spent the evenings studying और enjoying with his friends on the beach. ये क्या करते थे, अपनी शाम जो होती थी इवनिंग, उस समय ये स्टडी करते थे और साथ ही साथ ये अपने फ्रेंड्स के साथ क्या करते थे, एंजॉय भी करते थे बीच पर। But he never forgot to collect tamarind seeds, लेकिन ये उन सीड्स को कलेक्ट करना कभी नहीं भूलते थे और उनको फिर कलेक्ट करके साथ ही जो शॉप थी वहाँ सेल भी करते थे। He was paid one anna for this, और इसके बदले में इनको क्या मिलता था, वन आना। वन आना क्या होता है, सिक्स पॉइंट टू फाइव पैसा, मतलब पूरा एक रुपया भी नहीं मिलता था, ठीक है, सवा छः रुपये मिलते थे इनको। Kalam also helped his cousin Samsudeen to sell a popular Tamil newspaper to earn a little more money. अब कलाम क्या कहते, मतलब वो चाहते थे कि थोड़ा सा इनकम और बढ़ जाए, उनकी फैमिली की थोड़ी सी और हेल्प हो जाए, तो इन्होंने क्या किया, अपने कज़न से कांटेक्ट किया, उससे हेल्प ली। कज़न का नाम था शमसुद्दीन। तो क्या करते थे वो, ये, ये जो थे, ये तमिल के जो न्यूज़पेपर थे, बहुत पॉपुलर न्यूज़पेपर थे जो तमिल का, उसको सेल करते थे। तो उसी में कलाम ने इनकी हेल्प की to earn a little more money, ताकि ये थोड़ी सी और ज़्यादा इनकम कर सके, अपनी फैमिली की हेल्प कर सके। Left over part of chapter with textual question answers and exercise we will do in the next part.